नमस्कार दोस्तों फिर से सागत है आपका एक नई वीडियो के साथ दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में Redmi Note 9 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में एप्लिकेशन को कैसे हाइड कर सकते हैं यानि कि छुपा सकते है तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रेक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर अगर बाइगा ताकि मेरे आने वाले अपडेट्स आपको मिलते रहे हैं तो एप्लिकेशन को हाइड करने के लिए आपको क्लिक करना है और यहां पे आप टर्न आउन पे क्लिक कर देंगे और इसके बाद आपको कोई सा भी एक पैटन ड्रो कर देना है यहां पे अगर तो यहां पे आपको पिन और पासवर्ट को अप्शन भी देखने को मिल जाएगा अगर इसमें से आप लगाना चाहते हैं तो इसमें से आप सेलेक्ट कर देंगे अधरवाइस पैटन पे ही रहने देंगे तो यहां पे मैं पैटन ड्रो कर दूंगी अपना और इसकी बाद से ड्रो करना है और इसकी बाद नेक्स पर क्लिक कर देना है और यहां पे आप से साइन इन के लिए मांगा जा रहा है अगर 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 बना देंगे अगर बना हुआ है पहले से तो यहां पर एड कर देंगे तो यहां पर नॉट नाउप मैं क्लिक कर दूंगी अभी मुझ तो यहां पर आपके सामनी स्टेप के इंटरफेज सब्से उसे ब Ugh फिरिंगे और धुरिंगे सो घुम्हे आपकी आप खेंगे यह एक स अवसरे ठीक है तो यहां पर मैंने सेलेक्ट कर दिया है और इसके बाद मैं बैक कर दूँगी तो यहां पर आप देख सकते हैं कि जो मेरा वर्टसप वगरा है वो सारा यहां से डिस्प्ले पर से हाइड हो चुका है यहां पर आपको शोर नहीं होगा तो इस टाप से आप अपने अप्लिकेशन को हाइड कर सकते हैं तो आई होग गाई यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राब कीजेगा चैनल को तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स वीडियो में तब तक क अप्लिन अशकार